हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच का पर्यावरण का वार्षिक परीक्षा का पेपर देखेंगे। इसमें पहला क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। जीभ के अग्रभाग में स्वाद लगता है, कैसा स्वाद लगता है? तो खट्टा, मीठा, कड़वा, कसैला। तो बताना है कैसा लगता है। जात्या भाई की बेटी का नाम क्या था? गोलकुंडा किले में नक्शे में कितने दरवाजे थे? मलेरिया की दवाई किस पेड़ की छाल से बनाई जाती है? तो सिनकोना हो जाएगा। मध्य प्रदेश के नक्शे में कितने जिले अंकित हैं? इक्यावन जिले। सत्ता सत्य देख लेंगे। दूध से दही, मक्खन, पनीर, घी, मावा आदि पौष्टिक पदार्थ भी तैयार किए जाते हैं, ये सही है। ग्रेफाइट खनिज से पेंसिल की लीड एवं स्लेट बनती है, ये भी सही है। भारत में बॉक्साइट, लोहा और तांबा खनिज के उत्पादन में प्रदेश का महत्वपूर्ण स्थान नहीं है, ये गलत है। क्या सभी जंगलों में एक ही तरह के पेड़ होते हैं? ये गलत है। अनेक तरह के पेड़ होते हैं। अगला है, आज हमारे देश के लगभग दो तिहाई लोग उपले, लकड़ी, सूखी टहनियाँ आदि का उपयोग करते हैं, ये सही है। लघुत्तरीय प्रश्न यहाँ से देख लेंगे। क्या तुमने कभी किसी को बीन बजाते देखा है? देखा है तो बताना है हाँ या नहीं, और कहाँ देखा है ये बताना है। तुम्हें एक ही तरफ तरह का स्वाद पसंद है या अलग-अलग, क्यों, ये हमें बताना है। मच्छरों के काटने से और कौन-कौन सी बीमारियाँ होती हैं? अंकुरित भोज्य सामग्री के नाम बताना है, कौन-कौन सी अंकुरित भोज्य सामग्री है। सांप को किसान का दोस्त क्यों कहा गया है? तुम अपने बड़ों से क्या-क्या सीखते हो? क्या तुम्हारे घर में रोटियां बनती हैं और किस अनाज से बनती हैं, ये बताना है। सफाई में काम आने वाली किन्हीं तीन उपकरणों के नाम लिखना है। क्या धनु के गांव में कभी सभी किसान अपनी ज़मीन पर काम करते थे? भूकंप आने पर क्या क्या करोगे? तुम अपने बड़ों से क्या क्या सीखते हो लिखना है, और घर से तुम किस तरह के काम करते हो। दीर्घोत्तरीय प्रश्न, क्या तुम भी कभी किसी म्यूजियम में गए हो या उसके बारे में सुना है? वहाँ क्या-क्या होता है ये बताना है। क्या गाड़ियों से निकलने वाले धुएं से हमें कुछ परेशानी हो सकती है और किस तरह की परेशानी हो सकती है ये बताना है। गांधी जी ने भी खुद और अपने साथियों के साथ सफाई का काम करना क्यों शुरू किया होगा, तुम्हें क्या लगता है? सोचकर लिखना है। नौकरी में तबादला होने पर अपने रहने की जगह से दूर जाना पड़ता है, तब कैसा लगता है? कौन-कौन से वाहन बिना पेट्रोल डीजल से चलते हैं, लिखना है। और जंगलों की सुरक्षा के लिए क्या-क्या किया जा सकता है ये लिखना है। ये लास्ट प्रश्न था।